नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. मेरा आज आपसे एक सीधा सवाल है कि आप कितने दिन गोदी मीडिया के टीवी चैनलों पर बैठकर धक्का मुक्की, चिल्लम चिल्ली ये सब देखते रहेंगे? मेरा सवाल ये है आपसे कि आप सवाल कब पूछेंगे, क्योंकि आप एक चीज याद रखिए कि गोदी मीडिया का काम है आपके दिमाग में ऐसे सवाल बैठाना जो असली मुद्दों से आपका ध्यान भटका देता है, और आप अच्छे दिन के इंतजार में बैठे रहेंगे और इस बीच आपके बुरे दिन आ जाएंगे। बुरे दिन आपके आ गए हैं, आप ठन-ठन गोपाल होने वाले मिडिल क्लास वाले, और इसी का हिसाब आज लगाऊंगा इस एपिसोड में। हम सब जानते हैं कि Lockdown में हमारे आय पर क्या असर पड़ा है। हम जानते हैं कि कहीं पे पे कट हुआ है तो कहीं नौकरी गई है। कई लोग सोचते हैं कि ये शायद सिर्फ मेरे साथ हुआ है या सिर्फ मेरे दोस्तों के साथ हुआ है, बाकी लोगों का अच्छा ही चल रहा होगा। जी नहीं, ये बहुत लोगों के साथ हुआ है, मिडिल क्लास के लोगों के साथ हुआ है। और ये डेटा Lockdown में कितना आय किसका कम हुआ है, ये डेटा अब हमारे सामने थोड़ा बहुत आ रहा है CMIE के तरफ से। CMIE यानी कि centre for monitoring of Indian economy, उन्होंने जो सर्वे किया है हर हफ्ते करते हैं, उसमें वो डेटा कलेक्ट करते हैं और उस डेटा का पहला डिटेल हमारे सामने है। उन्होंने सवाल पूछा कि आपका इस साल, हर महीने पूछा उन्होंने कि आप आपका इस साल पिछले साल के तुलना में कितना इनकम बढ़ा है, बढ़ा है या नहीं बढ़ा है। खैर, आप जानते हैं कि अप्रैल से जून के बीच में ज़्यादातर हर साल लोगों का इंक्रीमेंट होता है, कॉर्पोरेट सेक्टर में इसी टाइम पे इंक्रीमेंट होता है। इंक्रीमेंट तो छोड़िए, ज़्यादातर लोगों को शायद बता दिया गया होगा कि आपका इंक्रीमेंट तो इस साल होगा नहीं, पे कट होगा, हो सकता है आपकी नौकरी भी जा सकती है। खैर, अगर हम देखें कि इस डेटा का टोटल इम्पैक्ट क्या निकल कर आ रहा है, तो अप्रैल 2020 में अगर हम देखें तो सिर्फ 9.6% लोगों ने, सारे परिवारों का ये डेटा है, सिर्फ 9.6% लोगों ने कहा कि हमारा इनकम बढ़ा है, हमारी इनकम आय बढ़ी है। और वही अगर हम मई 2020 में जाए तो सिर्फ 6.1% लोग कह रहे हैं कि हमारी इनकम बढ़ी है, सिर्फ 6.1%, यानी कि लगभग 94% लोगों की आय या तो नहीं बढ़ी है या घट गई है। और जून में अगर हम जाके देखें तो ये 4.4% पर उतर आया है, यानी सौ में से पचानवे लोग ऐसे हैं जिनकी आय या तो नहीं बढ़ी है या घट गई है। याद रखिए, आय बढ़ना जरूरी होता है क्योंकि आप जानते हैं महंगाई दर बढ़ती है। अगर आपकी आय सौ रुपए थी पिछले साल और महंगाई दर बढ़कर पाँच प्रतिशत बढ़ गई है और आपका खर्चा पाँच रुपए बढ़ गया है, तो आपको वो पाँच रुपए का इंक्रीमेंट जरूरी है ना, ताकि आप महंगाई से आ, मैच कर सके अपना इनकम। खैर, अगर आपका इनकम नहीं बढ़े, इसका मतलब महंगाई बढ़ी है लेकिन आपकी इनकम नहीं बढ़ी, इसको कहा जाता है कि रियल इनकम आपका कम हो रहा है। खैर, हम वापस चलते हैं सारे डेटा पर। अगर हम अप्रैल से जून का देख लें, अप्रैल से जून के बीच पिछले साल यानी कि 2019 में 33% परिवारों ने कहा था कि हमारी आय बढ़ गई है। यह अच्छा नंबर नहीं है क्योंकि आप देखिए महंगाई सबको अफेक्ट करता है। अगर 100 में से सिर्फ 33 लोगों के परिवारों का, सिर्फ 33 परिवारों का इनकम बढ़ा है, यानी कि बाकियों का रियल इनकम घट गया है, उनका खर्चा बढ़ गया, आमदनी वही का वही है या तो घट गया है। खैर, अप्रैल से जून 2020 में क्या हुआ है, सिर्फ 6.7% लोगों ने कहा इनकम बढ़ा है, सिर्फ 6.7%। Lockdown का ये इंपैक्ट रहा है सारे परिवारों को अगर हम देख लें। अब आप देखिए कि जैसे मैंने कहा 33% 2019 में अप्रैल से जून के बीच इनकम बढ़ा था और वही 6.7% पे घट गया है अप्रैल के अप्रैल से जून 2020 के बीच। अब हम ले लेते हैं इनकम ग्रुप के तुलना में। आप जानते हैं कि जो गरीब लोग हैं उनका इनकम ज़्यादा बढ़ता नहीं, उनका सैलरी बहुत दिनों तक एक ही चलता है। जो आपके घर में काम करते हैं वो कहते हैं कि थोड़ा बढ़ा दीजिए, लेकिन ज़्यादातर लोग 2-3 साल में एक बार बढ़ाते हैं, उससे पहले नहीं बढ़ाते। तो गरीब लोगों का इनकम बहुत कम बढ़ता है। खैर, अप्रैल से जून 2019 में जिनकी आय 6000 से कम थी, 6000 से कम फैमिली इनकम जैसे जो फैमिली थे महीने की, ऐसे लोगों में सिर्फ 14%, 100 में से 14 ऐसे थे जिनकी आय बढ़ी थी पिछले साल, और पिछले साल भी खराब था, अच्छा नहीं था। इस साल सिर्फ 1%, यानी कि आप कंपेयर करके देखिए अप्रैल से जून 2019 में 14% और वही अगर मैं इस साल आकर देखूं तो सिर्फ 1% बढ़ा है। तो Lockdown का इनका क्या इंपैक्ट क्या है कि 100 में से 99 लोगों की इनकम या तो कम हो गई है या वही की वही रही है जो 6000 से कम कमाते हैं, यानी कि वो गरीब के गरीब रहे। लेकिन आपको एक चीज़ कहना पड़ेगा कि जो सरकारी रिलीफ पैकेज है वो उसने उससे गरीबों को ही ज़्यादा टारगेट किया गया है और उससे गरीबों को थोड़ा बहुत फ़ायदा हुआ है। जैसे कि उनको राशन फ्री मिला है, साथ में जिसको कहते हैं आप डायरेक्ट बेनिफिट, कैश ट्रांसफ़र हुआ है, उनके खातों में कैश ट्रांसफ़र हुआ है, जिनके पास जनधन अकाउंट है, महिलाओं के खातों में पैसे गए हैं। साथ में आप देखिए कि मनरेगा में काम ज़्यादा दिया गया है, डिमांड भी बढ़ा है, डिमांड मीट नहीं कर पाई सरकार, लेकिन फिर भी काम काफ़ी बढ़ा है और साथ में पीएम किसान का इंस्टॉलमेंट पहले दे दिया गया है। तो सबसे जो गरीब हैं, सबसे जो गरीब हैं, सरकारी रिलीफ पैकेज जो है, मोदी सरकार की रिलीफ पैकेज है, उनका आमदनी अगर कम भी हो गया हो तो थोड़ा बहुत सब्सिडी और कैश ट्रांसफ़र, फ्री राशन के चलते उनको उनका जो रहन सहन है वो वहीं का वहीं रहा होगा। खैर, मैंने पहले भी आपको कहा, जो गरीब होते हैं वो गरीब ही रहते हैं और पिछले हम देखेंगे तो 20 साल से कम से कम गरीब गरीब रहे हैं या और भी गरीब हो गए हैं। लेकिन मिडिल क्लास वालों का क्या होता है? मिडिल क्लास वालों का ज़्यादातर ज़्यादातर हर साल इनकम बढ़ जाता है, हर साल इनकम बढ़ जाता है। ये रियल इनकम नहीं है, कभी-कभी महंगाई दर से कम बढ़ता है, लेकिन वही 3 4 5 परसेंट बढ़ जाता है। हो सकता है महंगाई दर और भी ज़्यादा बढ़ा हो, लेकिन बढ़ता है। आ, और उससे क्या होता है, वो वॉशिंग मशीन खरीदते हैं, सोचते हैं कि जब मेरा इंक्रीमेंट आएगा मैं ये वॉशिंग मशीन ले लूँगा या गाड़ी ले लूँगा ईएमआई पर या घर ले लूँगा ईएमआई पर। तो मिडिल क्लास का जितना इनकम बढ़ता है उतना वो खर्चा भी बढ़ाते हैं। और साथ में जैसे मैंने आपको कहा था कि महंगाई दर से के साथ मैच करने के लिए इनकम बढ़ना ज़रूरी होता है और इसलिए हर एक कॉर्पोरेट सेक्टर की कंपनी में हो या सरकारी दफ्तर में हो, थोड़ा बहुत इनकम आपका बढ़ता रहता है। तो यही सवाल जब मिडिल क्लास के लोगों से कहा किया गया कि आपका इनकम कितना बढ़ा, कितने लोगों का इनकम बढ़ा, तो आप देखिए कि अप्रैल से जून 2019 में जिनकी आय आ, साल में साल में पाँच लाख रुपए, मन मतलब कि महीने में लगभग बयालीस हजार रुपए था जिनकी फैमिली इनकम, उनमें से 50% लोगों की, यानी कि आधे लोगों की इनकम पिछले साल बढ़ी थी। और फिर से मैं याद दिला रहा हूं कि पिछले साल भी बहुत अच्छा साल नहीं था, लेकिन इस साल क्या हुआ है, सिर्फ पंद्रह प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत से भी कम लोगों की आय बढ़ी है। यानी कि पचासी प्रतिशत जो मिडिल क्लास के ये लोग हैं जिनकी आय यही बयालीस हजार के आसपास है, ऐसे लोगों की आय सिर्फ पचासी लोगों की सौ में से आय या तो नहीं बढ़ी है या घट गई है। ये सारा CMIE का डेटा है, ये आप देख रहे हैं ग्राफिक्स पर भी। और अगर हम कंपेयर करके देखें, फिर से मैं इस स्लाइड पे आपको दिखा रहा हूँ कि अप्रैल से जून 2019 में 50% लोगों की आय बढ़ी थी जो इस इनकम रेंज में थे, अब 15% से भी कम लोगों की आय बढ़ी है। अगर हम इसको डबल कर दें, लगभग तिरासी हज़ार के आसपास चले जाते हैं, जिनकी एनुअल इनकम लगभग दस हज़ार, दस लाख के आसपास है। इनकी आय कितनी बढ़ी? इनकी आय पिछले साल अप्रैल से जून 2019 में 100 में से 60 ने कहा था इस साल मेरी आय बढ़ गई है। लेकिन इस साल क्या हुआ है? इस साल 0% यानी किसी की भी आय नहीं बढ़ी है इस कैटेगरी में, किसी की भी आय इस कैटेगरी में नहीं बढ़ी है। खैर, ये कैटेगरी या जो डेटा है इसमें डायरेक्ट हम कंपैरिजन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जो डेटा 0% का डायरेक्ट हमें दिया गया है वो डेढ़ लाख से ज़्यादा जिनकी इनकम है उनका दिया गया है। लेकिन जो CMIE के महेश व्यास हैं उन्होंने ये कहा है कि जैसे ही हम इस रेंज के ऊपर जा रहे हैं तो आप देखेंगे कि पहले सिंगल डिजिट यानी कि 2-3% बढ़ा होगा और धीरे-धीरे 0% पे आ गया है जैसे ही हम ये डेढ़ लाख के आसपास पहुंचते हैं। अब अजीब बात यह है कि जो इससे भी ज़्यादा अमीर होते हैं, जिनके पास, जिनका इनकम 2-3 लाख से ज़्यादा होता है, 2 से 3 लाख के अंडर होता है, उनका इनकम बढ़ता रहता है, उनका इनकम कभी भी कम नहीं होता है। जैसे पिछले साल 2019 में अप्रैल से जून में 70% ऐसे लोगों ने कहा था कि हमारी इनकम बढ़ गई है। आप 5-6 साल पहले जाते तो मुझे लगता है 100% लोग कहते हैं कि हमारी इनकम बढ़ गई है। और ये जो स्लो डाउन चल रहा है पिछले 5-6 साल से, ये जो एक मंदी टाइप की चल रही है इकोनॉमी में, उससे सबसे अमीर लोगों को भी थोड़ी बहुत परेशानी हुई है। लेकिन लॉकडाउन के बीच भी मैंने जैसे आपको कहा कि जो सबसे अमीर लोग होते हैं उनका कोई ना कोई इनकम फ्लो आता रहता है, क्योंकि उन्होंने स्टॉक मार्केट में पैसा डाला होता है, उनका फिक्स्ड डिपॉजिट से इंटरेस्ट इनकम आता होता है, उनका प्रॉपर्टी होता है जहाँ से रेंट आता रहता है, तो उनका इनकम आता रहता है। ऐसे में अगर आप देखें तो ऐसे लोग जो 2 से 3 लाख रुपए प्रति महीने जिनकी इनकम है, वैसे 70% लोग पिछले साल अप्रैल से जून के बीच कहा था उन्होंने कि हमारी इनकम बढ़ी है। वही अगर इस साल का देख लें तो सिर्फ 33% रह गए। यानी कि ऐसे अमीर लोग जिनकी इनकम हर साल बढ़ती रहती है ज्यादातर, इनमें से भी 100 में से 67 लोगों की इनकम या तो वहीं की वही रही है, नहीं तो घट गई है। और जो रिपोर्ट आ रहे हैं, जैसे बिजनेस बंद हो गए हैं, टॉप लेवल मैनेजमेंट में लोगों की नौकरी गई है, इससे साफ एक चीज़ है कि इनकम शायद घटी होगी। जो 67 लोग जो कह रहे हैं कि हमारी नहीं बढ़ी है, उनमें से आधों की तो इनकम घटी ही होगी। तो आप देख लीजिए कि फिर से मैं कंपेयर कर रहा हूँ, जो अच्छे इनकम वाले हैं, अमीर लोग हैं, 2 से 3 लाख रुपए प्रति महीने वो कमाते हैं, इनकी भी पिछले साल 70% ने कहा था हमारी इनकम बढ़ी है, इस साल सिर्फ 33% की इनकम बढ़ी है। तो याद रखिए मैंने क्या कहा था कि जो सरकारी रिलीफ पैकेज है वो गरीबों को टारगेट कर रही थी, इसलिए इसमें फ्री राशन दिया गया, मनरेगा में काम मिला है, कैश ट्रांसफ़र हुआ है, और साथ में पीएम किसान का एक इंस्टॉलमेंट पहले दिया गया है। लेकिन जो मिडिल क्लास है, मिडिल क्लास के लिए कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है आपके लिए, ना टैक्स रिलीफ है ना कुछ है। जीएसटी का जो आप खरीद रहे हैं उस पर उतना ही पैसा देना पड़ रहा है आपको, आपका इनकम नहीं है और चीज़ों के दाम भी बढ़ रहे हैं, यानी कि आपका खर्चा बढ़ रहा है, आपका आमदनी कम हो रहा है। कुछ भी आपको नहीं दिया गया है। क्यों? क्योंकि ये माना जाता है कि आप लोग टीवी पर आ, सारा ये जो हिंदू मुस्लिम का खेल है ना, इसी से खुश रहेंगे, इसी में मस्त रहेंगे। आपको तो पैसों की ज़रूरत नहीं है, नौकरी की ज़रूरत नहीं है, आपको बच्चों को आ, स्कूल नहीं भेजना है, आपको हेल्थ की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ हिंदू मुस्लिम का चिल्लम चिल्ली की ज़रूरत है। खैर ये सब आप छोड़िए, अब ये छोड़िए, देखना छोड़िए, ये सब टीवी डिबेट देखना छोड़िए और सवाल उठाइए, सवाल उठाना सीखिए, नहीं तो आप ठन-ठन गोपाल हो जाएंगे। ये मैं कह रहा हूं आज, आप अगर आज से सवाल नहीं उठाएंगे तो आपके बुरे दिन आने ही वाले हैं।